हलो दोस्तों हमारे आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लो मैंटेनेंस डॉग ब्रीड यानि की सबसे कम खर्चे वाली डॉग ब्रीड के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नमबर टेन पर है पग ये डॉग लविंग और इजी टू केर डॉग ब्रीड है इनका ओरिजिन चाइना से है ये एक स्मॉल साइज डॉग ब्रीड है जिस वज़े से ये चोटे घर या फ्लैट में आसानी से रह सकते हैं इनका कोट शॉट होने की वज़े से इने रखना और मेंटेन रखना बहुत ही आसान होता है ये फैमिली फ्रेंडली डॉग ब्रीड है और ये अपने आपको फैमिली का एक खास मेंबर समझते हैं और ये हमेशा फैमिली के बीच रहना पसंद करते हैं इनका परियर मेंटेनस कोस्ट बहुत ही कम होता है नमबर नाइ फूट किलाते हैं तो लगबग मन्त में इन्हे 6 से 7 केजी चाहिए होता है और अगर आप इन्हें घर का खाना देते हैं तो उससे भी कम खर्च आता है नमबर 8 पर है डैशन इनका ओरीजिन जर्मनी से है ये भी एक low maintenance dog breed है ये एक small size dog breed है इनका court short होता है इसलिए इन्हे maintain रखना बहुत ही आसान होता है ये एक family friendly dog breed है ये एक छोटे घर में बड़ी ही आसानी से रह सकते हैं ये dogs घर के खाने या dog food में अच्छे से maintain रहते हैं नमबर 7 पर है Indian speeds इनका ओरीजिन इंडिया से है ये dogs playful, intelligent और active होते हैं इन्हे maintain रखना बहुत ही आसान होता है ये small size dog breed है इनका court medium होता है इसलिए इन्हे हफते में दो बार ही grooming की जरूरत होती है क्योंकि ये एक Indian dog breed है इस वज़े से ये हर वेदर में बड़ी ही आसानी से रह सकते हैं ये dogs जल्दी विमार नहीं होते हैं और इन्हें घर का खाना पसंद होता है इसलिए इनका per year cost बहुत ही कम होता है नमबर 6 पर है Beagle इनका origin United Kingdom से है वैसे तो इन dogs की price थोड़ी जादा होती है लेकिन इनका maintenance cost कम होता है ये एक medium size dog breed है जो कि हर तरह के घर में रह सकते है इनका court short होता है और ये इतने family friendly होते हैं कि आप इने चोटे बच्चों के साथ आसानी से रख सकते हैं नमबर 5 पर है boxer इनका origin Germany से है ये बहुत ही अच्छे guard dog माने जाते हैं इनका court short होता है boxer dog dog food या घर का खाना जैसे की दूद रोटी खाने से भी बहुत ही अच्छे से maintain रह है ये एक small side dog breed है इनका court long और काफी silky होता है जिस वज़े से इने अच्छी तरह से grooming करना जरूरी होता है आप इने dog food या घर का खाना दे सकते हैं और अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ये dog breed आपके लिए right choice है नमबर 3 पर है राजा पलियम dog इनका origin इंडिया से ह ये dogs easily मिल जाते हैं इनका price भी बहुत कम होता है इन्डियन dog breed होने की विज़े से ये किसी भी वेदर में बड़ी आसानी से रह सकते हैं ये dog बहुत ही कम बिमार पड़ते हैं ये बहुत ही strong और healthy होते हैं इनका court short होता है और ये dogs गर का खाना बड़े ही प्यार से काते हैं इन का court short होता है और ये खाने में कभी आना कानी नहीं करते अच्छे से खा लेते हैं फिर चाहे वो dog food हो या घर का खाना हो पर आपको इनकी डाइट को अच्छे से maintain करना होगा वरना ये बहुत ही जल्दी weight gain करते हैं जिस वज़े से इन्हें चलने फिलने में भी तकलिफ होती ह नमबर वन पर है इंडियन परिहा डॉक्स इनका ओरिजिन इंडिया से है सबसे कम maintenance वाली dog breed है और ये डॉक्स सभी वेदर में strong रहते हैं ये एक medium size dog breed है इन्हें maintain करना बहुत ही easy होता है ये बहुत ही अच्छे guard dog भी होते हैं इन्हें आप घर के खाने से भी healthy और strong रख सकते हैं तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे एक न्यूं इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ